हेलो भाई, कैसे हो आप सब। Bobby Deol starrer much awaited और controversial web series Aashram finally आज MX Player पर रिलीज कर दी गई। आज हम उसी सीरीज का रिव्यू करने वाले हैं। सीरीज को Prakash Jha ने डायरेक्ट किया है। सीरीज की कहानी बाबा निराला के इर्द गिर्द घूमती है। बाबा निराला काशीपुर वाला एक बाबा है जो भक्ति छोड़कर बाकी सारे काम करवाता है। बाबा के कई हॉस्पिटल और स्कूल्स हैं जिसकी वजह से लोगों में उसकी एक पहचान अच्छे इंसान के रूप में है। सीरीज में एक और किरदार है पम्मी, जिसे अदिति पोहनकर निभा रही हैं। पम्मी बाबा से काफी प्रभावित है और उसे बाबा की सच्चाई के बारे में कुछ भी नहीं पता है। अचानक से एक दिन जंगल में खुदाई करते समय एक कंकाल मिलता है और उसके छानबीन की जिम्मेदारी उजागर सिंह को मिलती है। उजागर सिंह जब छानबीन करता है तो उसे पता चलता है कि कंकाल लड़की का है जिसकी 5 साल पहले हत्या कर दी गई थी। अब उजागर सिंह जब छानबीन आगे बढ़ाता है तो उस लड़की के मर्डर की सुई बाबा निराला के आश्रम से जुड़ती है, लेकिन बाबा इतना पावरफुल है कि वो सारे छानबीन बंद करवा देता है। क्या उजागर सिंह कभी बाबा की सच्चाई लोगों के सामने ला पाएगा? बाबा के आश्रम में रह रहे पम्मी का क्या हुआ, उसके लिए आपको MX Player पर जाकर वेब सीरीज देखनी पड़ेगी। सीरीज में कलाकारों का काम काफी बढ़िया है। बॉबी देओल का किरदार काफी अलग है और उन्होंने इसे अच्छी तरह से निभाने की पूरी कोशिश की है। सीरीज में सबसे बढ़िया किरदार अदिति पोहनकर और दर्शन कुमार का है। दोनों ने काफी शानदार काम किया है। सीरीज में बाबा का असिस्टेंट के रूप में चंदन रॉय ने भी काफी अच्छा काम किया है। अनुप्रिया गोयनका और त्रिधा चौधरी का किरदार भी मुझे काफी पसंद आया। बॉबी देओल ने एक्टिंग तो काफी अच्छे से की है, लेकिन कहीं ना कहीं वो डायलॉग डिलीवरी में थोड़ी मात खा जाते हैं। ओवरऑल एक्टिंग के मामले में ये वेब सीरीज ठीक ठाक है। अगर स्क्रीन प्ले और सारी चीज़ों की बात करूं तो सीरीज की कहानी काफ़ी स्लो और लेजी है। बीच बीच में कहानी काफ़ी धीमी और बोरिंग हो जाती है और देखने में कोई सस्पेंस या मजा नहीं आता। एक मर्डर को पूरी सीरीज में पुलिस सॉल्व नहीं कर पाई है और एंडिंग के लिए दूसरे पार्ट का इंतजार करना होगा। लोकेशंस और म्यूजिक ठीक ठाक है। सीरीज की एडिटिंग भी काफ़ी खराब है। एक एक एपिसोड्स को 40 मिनट का बनाया गया है। कई एपिसोड्स आपको बीच में बोर करते हैं। उम्मीद है सीजन 2 में काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। ओवरऑल हम इस सीरीज को 5 में से 2.8 स्टार्स देते हैं। हमें सीरीज काफ़ी लेजी और स्लो लगी। सीरीज में कोई खास थ्रिल या सस्पेंस नहीं है। अगर आप बहुत ज़्यादा बोल्ड सीन्स की भी सोच रहे हैं तो सीरीज में वो भी नहीं है। बाकी सीरीज में कुल 8 एपिसोड हैं और MX Player पर फ्री में स्ट्रीम हो रहे हैं, आप चाहें तो देख सकते हैं। सीरीज को जिस तरीके से खत्म किया गया है और पार्ट 2 की घोषणा की गई उसे देखकर ऐसा लगता है कि पार्ट 2 में हमें काफ़ी अच्छा थ्रिल और सस्पेंस देखने को मिलेगा। तो ये रहा हमारा MX Player original Aashram का रिव्यू। आपको ये वेब सीरीज कैसी लगी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और ऐसे ही क्विक और फास्ट रिव्यूज के लिए हमारा ब्लॉग streamingdue.com visit करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।